वेलकम बैक बच्चों। अपना यूनिट थर्ड का एक लास्ट टॉपिक, जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था कि एक टॉपिक बचा है एम्पलीफायर, आरसी एम्पलीफायर। इसको आरसी कपल्ड एम्पलीफायर बोलते हैं। इसके स्ट्रक्चर क्या है, काम कैसे करता है, फिर इसके अपन फ्रीक्वेंसी रेंज पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्ट्रक्चर बना देता हूँ इसकी। तो स्ट्रक्चर किस टाइप से होती है, तो देखो बच्चों, देखो ये इस टाइप का एम्पलीफायर जो होता है वो कहलाता है आरसी कपल्ड एम्पलीफायर। देखो इसमें क्या हो रहा है, दो ट्रांजिस्टर हैं, इनकी क्या कर रखी है अपन ने, बाइसिंग कर रखी है, ये आरसी है, सॉरी आरएल बोल देते हैं अपन इसको, ये सीसी है। इनकी क्या कर रखी है, बाइसिंग करी हुई है। कौन सी बाइसिंग है, fix bias, sorry self emitter bias किए हुए हैं। इसमें क्या हो रहा है, दोनों ट्रांजिस्टर किससे जुड़े हुए हैं, कैपेसिटर और रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन है इसमें सब जगह। तो कैपेसिटर और रेजिस्टेंस के कॉम्बिनेशन से आपस में कनेक्ट है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, आरसी कपल्ड एम्पलीफायर बोलते हैं। ट्रांजिस्टर से जुड़ा हुआ है। काम कैसे करता है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो इसकी कुछ लैंग्वेज लिख लो पहले। प्रवर्धकों में, प्रवर्धकों में अधिक वोल्टता लब्धि, प्रवर्धकों में अधिक वोल्टता लब्धि के लिए युग्मन द्वारा, प्रवर्धकों में अधिक वोल्टता लब्धि के लिए युग्मन द्वारा बहुचरणीय प्रवर्धक बनाए जाते हैं, बहुचरणीय प्रवर्धक बनाए जाते हैं, जिसमें एक चरण का निर्गत वोल्टता को, जिसमें एक चरण की निर्गत वोल्टता को, जिसमें एक चरण की निर्गत वोल्टता को दूसरे चरण के लिए निवेशी संकेत के रूप में, दूसरे चरण के लिए निवेशी संकेत के रूप में, दूसरे चरण के लिए निवेशी संकेत के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। इस प्रकार आरसी युग्मित प्रवर्धक परिपथ बनाया जाता है। इस प्रकार आरसी युग्मित परिपथ बनाया जाता है, जिसमें अलग-अलग चरणों में ट्रांजिस्टर को, जिसमें अलग-अलग चरणों में ट्रांजिस्टर को निवेशी संकेत संधारित्र C1, ये वाला C1, CE तथा CC ये वाला एवं प्रतिरोधों के संयोजन द्वारा किया जाता है। मतलब इसमें जो भी इनपुट दे रहे हैं अपन, जो भी आउटपुट ले रहे हैं, वो किसके कॉम्बिनेशन से आ रहा है, इन रेजिस्टेंस CE, CC और C1, इनके कॉम्बिनेशन से अपन इनपुट या आउटपुट चेक कर रहे हैं। इस कारण इसे आरसी युग्मित परिपथ कहते हैं। पैराग्राफ चेंज करके लिखना। युग्मन संधारित्र तथा उपपथ संधारित्र, युग्मन संधारित्र को बोलते हैं कपलिंग कैपेसिटर, जो सीसी है ये वाला एक दूसरे को जोड़ रहा है, और दूसरा उपपथ जिसे बोलते हैं बाईपास कैपेसिटर CE, ये वाला, इसको बाईपास कैपेसिटर बोलते हैं, ठीक है। तो उपपथ संधारित्र माइक्रोफैरड, इनकी जो यूनिट होती है वो क्या होती है, माइक्रोफैरड होती है, माइक्रोफैरड तथा ट्रांजिस्टर की धारिताएं पिकोफैरड में होती हैं। ट्रांजिस्टर की धारिताएं पिकोफैरड में होती हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, ये अपना डायग्राम हो गया, और इसके बारे में मैंने क्या लिखवा दी, थ्योरी लिखवा दी, कैसे काम करता है, कौन कौन से कैपेसिटर यूज करने, कौन कौन से रेजिस्टेंस यूज करने, आरसी कपल्ड क्यों बोलते हैं इसको। अब इसको क्या पढ़ना है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन पढ़ते हैं इसकी, ठीक है। तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन लिखो, आरसी युग्मित ट्रांजिस्टर प्रवर्धक की एकल चरण का आवर्ती अनुक्रिया विश्लेषण। इसमें फर्स्ट लिखो मध्य आवर्ती परास के लिए, for middle frequency range, for middle frequency range. तो इसके लिए डायग्राम बनेगा कुछ, मैं बना देता हूं। अपन क्या कर रहे हैं, जो भी ट्रांजिस्टर बने थे उनका ओपन कर रहे हैं, अंदर से किस टाइप से होते हैं ये, ठीक है। तो ये अंदर से कुछ इस टाइप से होते हैं एच पैरामीटर की फॉर्म में। यूनिट फर्स्ट में भी बताए थे मैंने एच पैरामीटर कैसे बनाते हैं, और कहा भी था ट्रांजिस्टर में यूज होते हैं।
कौन कौन से एच पैरामीटर पढ़े थे? H I, H F E, कुछ इसी टाइप से पढ़े थे। यहाँ पे करंट हो रहा है एक आई बी, ये आई सी आ रही है इधर से, ये आपस में कनेक्ट है, ये ग्राउंडेड है, यहाँ से आई बी करंट आ रही है, यहाँ अपना इनपुट गिवन है वी आई, और ये है एच आई ई। ठीक है, ये क्या हो गया, इसका एच पैरामीटर सर्किट हो गया एक तरीके से। अब इसमें लिखो, मध्य आवर्ती परास में, मध्य आवर्ती परास में युग्मन तथा उपपथ, युग्मन तथा उपपथ धारिताओं का प्रतिघात अत्यल्प होने के कारण, धारिताओं का प्रतिघात अत्यल्प होने के कारण उन्हें लघुपथित मान सकते हैं, जबकि मिलर धाराओं व अवांछित धाराओं का प्रतिघात अत्यधिक होने के कारण इन्हें खुले परिपथ में मान सकते हैं। दैट मीन्स जो अपन ने सीसी और सीई पढ़ा, इनकी रेंज क्या बताई मैंने, माइक्रोफैराड बताई, माइक्रोफैराड बताई, तो इनकी जो इंपिडेंस क्या होता था, one upon J omega C, C की वैल्यू बहुत कम है, एफ भी कम है, तो इसका मतलब जेड की वैल्यू बहुत कम आएगी इसमें, तो इसको क्या मान रहे हैं, नेग्लिजिबल मान रहे हैं अपन। ठीक है, आगे लिखो, इस प्रकार निर्गत परिपथ में दूसरे ट्रांजिस्टर का निवेशी प्रतिरोध एच आई ई लोड प्रतिरोध आर एल के समांतर क्रम में हो जाता है। यहाँ पे बीच में कैपेसिटर लगा हुआ था एक, ये दूसरा कैपे-, ये दूसरा वो है सेकंड ट्रांजिस्टर, फर्स्ट ट्रांजिस्टर यहीं पे खत्म हो गया, ये सेकंड ट्रांजिस्टर शुरू हो गया। यहाँ पे क्या जुड़ा हुआ था, बीच में कैपेसिटर जुड़ा हुआ था सीसी, डायग्राम में याद करो, तो सीसी जुड़ा हुआ था, तो ये क्या हो रहा है, इसका क्या कर रहे हैं अपन, लघुपथित कर रहे हैं, इसको शॉर्ट सर्किट कर रहे हैं, इसलिए इसको हटाया। क्यों? क्योंकि मिडल रेंज के लिए क्या हो रहा है, ये शॉर्ट हो रहा है, तो ये दोनों रेजिस्टेंस क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगे। ठीक है, तो लिखो इसमें, अतः मध्य आवर्ती परास के लिए वोल्टता लब्धि ए वी एम बोलते हैं। गेन वोल्टेज मिडल रेंज के लिए कितनी आएगी? V naught divided by V I, यही होती है गेन तो, output with respect to input. अभी अपन जानते हैं वी आई की वैल्यू कितनी है, resistance multiply by current H I E dot I B. Equation number one, equation number two, आगे चलो। वी नोट इक्वल टू भी जानते हो क्या आएगा, ये रहा वी नोट, आई सी फ्लो हो रही है, रेजिस्टेंस कितना है आर एल, इक्वेशन नंबर थर्ड। आगे देखते हैं अपन, अब अपने को क्या निकालना है, जेड एल निकालना है। सॉरी वी नोट में आर एल नहीं आएगा, जेड एल आएगा। अब जेड एल की वैल्यू निकालो, जेड एल क्या है, इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन है जेड एल, यहाँ पे टोटल रेजिस्टेंस कितना है, तो वो क्या है, इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो जेड एल की वैल्यू कितनी आएगी, one upon Z L equal to कितना आएगा, one upon R L plus one upon H I E. तो जेड एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, R L H I E divided by R L plus H I E. इसको बोल देते हैं इक्वेशन नंबर फोर्थ। अब और क्या निकालना है अपने को, कोई और क्वांटिटी रह गई, आई सी की वैल्यू रह गई। तो आई सी इक्वल टू कितना है, देखो यहाँ से करंट फ्लो हो रही है, ये भी करंट ही है, तो कितनी आ जाएगी I B dot H F E. But देखो ये दोनों क्या आएंगी, अपोजिट डायरेक्शन में आएंगी। आई सी की डायरेक्शन सॉरी ये थी, ये इधर जा रही है और ये नीचे आ रही है, इसलिए क्या आएंगे ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए नेगेटिव साइन लग जाएगा। ठीक है, इक्वेशन नंबर फाइव। अब क्या करना है अपने को, समीकरण चार और पांच को तीन में रख दो, using four and five in third, four five ये रही, थर्ड ये रही, तो वी नोट की वैल्यू देखो कितनी आएगी, आई सी ये रहा, ये रहा, minus I B H F E multiply by Z L ये रहा, R L H I E divided by R L plus H I E. इसको इक्वेशन नंबर सिक्स बोल लो। तो equation number six, two and one, from six two and one, यहाँ पे सारी वैल्यू पुट कर लो। तो ए वी एम की वैल्यू कितनी आएगी, देखो वी नोट की वैल्यू ये रही, minus I B H F E R L dot H I E divided by R L plus H I E multiply by V I है नीचे, तो one upon H I E dot I B. H I E से H I E cancel, I B से आई बी कैंसिल, अपने पास क्या बचेगा? Minus R L H F E divided by R L plus H I E, बस यही बचेगा। तो ये क्या आ गई? गेन आ गई इसकी। किस पे डिपेंड कर रही है? यहाँ पे नेगेटिव साइन आ रहा है देखो सामने लग के, तो नेगेटिव साइन PHYSICS में मैंने पहले भी बताया था, नेगेटिव साइन किसको रिप्रेजेंट करते हैं? जहां भी नेगेटिव साइन आ जाए वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? आउट ऑफ फेज रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब इनपुट और आउटपुट एक दूसरे के क्या है? आउट ऑफ फेज है। अगर इनपुट ऐसे आएगा तो आउटपुट किस टाइप से आएगा? ऐसे आएगा, 180 के फेज डिफरेंस में आते हैं। तो समझ गए नेगेटिव साइन क्या बता रहा है? नेगेटिव ऋणात्मक चिन्ह यहाँ पर निवेशी व निर्गत के मध्य कला कोण 180 को बताता है। समझ गए? और इसी के साथ अपनी यूनिट थर्ड पूरी होती है। एम्पलीफायर बचा था एक, मैंने कहा था लास्ट वीडियो बहुत छोटा सा ही आएगा क्योंकि उस क्लास में अपना पूरा नहीं हो पाया था, तो इसलिए ये छोटा ही वीडियो आएगा। एम्पलीफायर का मैंने बता दिया एम्पलीफायर कैसे है, क्या काम करता है। अब अपनी बच्चे यूनिट फोर्थ, यूनिट फोर्थ का मैं इंट्रो दे दूं, क्या क्या पढ़ना है अपने को, कैसे कैसे पढ़ना है। यहाँ बता रहा हूं मैं यूनिट फोर। सबसे पहले पढ़ना है ओसिलेटर, फिर पढ़नी है डिजिटल Electronics। ओसिलेटर में क्या क्या पढ़ेंगे? चार टाइप के, हार्टले, कोलपिट, शायद तीन ही है आपके, मैं देख लेता हूँ कौन कौन से। एक तो हार्टले है, एक कोलपिट है, और दो और हैं कौन से। कोलपिट है अपने, दूसरा हार्टले है, और तीसरा है अपना आरसी कला। यही आरसी वाला है, इसको थोड़ा सा मॉडिफाइड किया हुआ है। यहाँ आरसी कपल्ड है, वो आरसी फेज शिफ्टर है। बस तीन पढ़ने अपने को, हार्टले, कोलपिट और आरसी फेज शिफ्ट। और इसमें फिर अपन को एक चीज और पढ़नी है, सेल्फ इमिटिंग की, जो सेल्फ एक्साइटेशन की कंडीशन क्या होती है, कैसे होती है। तो मैं जो ओसिलेटर है ये तुम्हें अपनी बुक के तरीके से नहीं पढ़ाएंगे, थोड़ा डिफरेंट वे में पढ़ाएंगे, इजी तरीके में, ठीक है। तो ये थोड़ा सा सिंपल तरीका मैं आपको समझा दूंगा कैसे काम में लेना है, कैसे यूज करना है, वो बहुत सीधा सा है। डिजिटल Electronics में गेट पढ़ने, इसका डीटीएल और TTL, diode transistor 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 logic, sorry DTL, diode transistor logic, transistor transistor logic, मतलब जो गेट है उनको ट्रांजिस्टर यूज करके कैसे बना सकते हैं, डायोड यूज करके कैसे बना सकते हैं, और बूलियन एक्सप्रेशन पढ़ने इनके, ठीक है। तो ये अपना कंप्लीट हो जाएगा। ये भी शायद एक लेक्चर में ये डिजिटल हो जाएगी और एक लेक्चर में अपना ऑसिलेटर हो जाएगा। तो दो लेक्चर या दो लेक्चर ऑसिलेटर के मान लो और एक लेक्चर डिजिटल का मान लो, तीन लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगी अपनी फोर्थ यूनिट, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।